हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। मैं हूं प्रियंका। तो आज का जो वीडियो है वो है dhanteras Special. dhanteras जो है भारतीय संस्कृति में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है। इस समय लोग जो है विभिन्न प्रकार की खरीदारियां करते हैं। इसके बाद जो है Dipawali का त्यौहार मनाया जाता है। तो ये dhanteras जो मनाया जाता है ये क्यों मनाया जाता है और ये Dipawali से पहले ही क्यों मनाया जाता है, आज हम इन कारणों को जानेंगे इस वीडियो के दौरान। लोक में ऐसा प्रचलन है कि इस दिन सोने, चांदी, तांबे की खरीदारी करना शुभ माना जाता है। लोग जमकर आभूषण इत्यादि खरीदते हैं। आइए समझते हैं dhanteras क्या है। भारतीय संस्कृति में यह एक दिवसीय त्यौहार होता है जिसे Dipawali से पहले मनाया जाता है। dhanteras धन और तेरस शब्द से मिलकर बना है, जिसका अर्थ है धन का तेरह गुना। सामान्य रूप से धन का अर्थ हम किससे लगाते हैं? पैसे, रुपए, सोने और चांदी इत्यादि से। तथा तेरस का अर्थ होता है त्रयोदशी। dhanteras के दिन त्रयोदशी तिथि होती है। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को dhanteras का यह त्यौहार मनाया जाता है। पर इस दिन स्वर्ण और आभूषण खरीदना क्या लाभ देता है? क्या साल भर ज्वेलरी की दुकानें बंद रहती हैं? क्या दूसरे दिन खरीदना अशुभ होता है? नहीं। फिर dhanteras का क्या मतलब बनता है? भारतीय संस्कृति में स्वास्थ्य का स्थान धन से ऊपर माना जाता है। यह कहावत आज भी प्रचलित है। पहला सुख निरोगी काया, दूजा सुख घर में हो माया। धन का पहला अर्थ है शरीर, माया का स्थान तो दूसरे नंबर पर आता है, है ना। पहली संपत्ति तो हमारा शरीर ही है। अगर आपसे कोई आपके शरीर का अंग मांग ले और बदले में कहे कि मैं आपको बहुत सारे रुपए दूंगा, क्या आप मानोगे? कभी नहीं मानोगे। आप अपना अंग कभी किसी को नहीं दोगे। शरीर से बड़ा धन और कोई नहीं है। अब रहा तो dhanteras से इसका क्या मतलब? शास्त्रों में वर्णित कथाओं के अनुसार समुद्र मंथन के दौरान कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी के दिन भगवान धन्वंतरी अपने हाथों में अमृत कलश लेकर प्रकट हुए। उन्हें विष्णु का अवतार माना जाता है। उन्होंने संसार में चिकित्सा विज्ञान के विस्तार और प्रसार के लिए अवतार लिया। उन्हें आयुर्वेद का पिता कहा जाता है। वे महान ऋषि थे। उन्होंने शरीर को सबसे बड़ा धन बताया। यदि हम स्वस्थ और निरोगी रहेंगे तो संपत्ति और भी कमा सकते हैं। हमारा सुंदर स्वास्थ्य ही हमारा असली धन है। भगवान धन्वंतरी के प्रकट होने के उपलक्ष्य में dhanteras का यह एक दिवसीय त्यौहार मनाया जाता है। dhanteras के दिन अच्छे स्वास्थ्य के लिए इनकी पूजा की जाती है। समुद्र मंथन में भगवान धन्वंतरी से पहले माता लक्ष्मी प्रकट हुई थी। फिर भी माया से पहले स्वास्थ्य को सबसे बड़े धन का दर्जा दिया गया है। इसलिए Dipawali से पहले dhanteras को महत्व दिया जाता है, जो भारतीय संस्कृति के हिसाब से बिल्कुल अनुकूल है। परंतु व्यक्ति संपत्ति कमाने के लिए अपने स्वास्थ्य को दांव पर लगा देता है, फिर भी शरीर ठीक करने के लिए पूरी संपत्ति गंवा देता है। इसलिए आइए असली धन को समझें और dhanteras के इस त्यौहार को शरीर रूपी धन को स्वस्थ और निरोगी बनाएं और dhanteras का त्यौहार मनाएं। आप सभी को dhanteras की हार्दिक शुभकामनाएं। हैप्पी dhanteras.